श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय हो भोलेनाथ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि सावन का पावन और पवित्र महीना संपूर्णता की ओर है। इस सावन के महीने में सभी शिव भक्तों ने भोले बाबा को प्रसन्न करने के लिए कई प्रकार के अथक प्रयास किए हैं, परंतु कुछ भक्त ऐसे भी हैं जो किसी भी मजबूरी के चलते कुछ भी नहीं कर पाए हैं। तो ये सावन का आखिरी सोमवार है, उनके लिए आखिरी मौका है। इस दिन कुछ विशेष प्रकार से पूजा करके आप पूरे सावन के महीने के व्रत पूजा का फल प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम वही जानेंगे कि सावन के आखिरी सोमवार में आप कैसे पूजा करें, कैसे आप शिव शंकर भोले भंडारी को आप प्रसन्न कर सकते हैं। पूरे बहुत ही इजी वे में आप प्रसन्न कर सकते हैं, क्योंकि वे भोले भंडारी हैं, बहुत ही कम सेवा में सिर्फ भाव के कारण ही वो हमसे बहुत ईजीली प्रसन्न हो सकते हैं। किसी भी मजबूरी से आप पूरे महीने नहीं कर पाए हैं या फिर आपने पूरे महीने भी किया है तो भी आप इस आखिरी सोमवार में ये विशेष चीज़ें ज़रूर करें। बहुत ही पुण्यकारी ये सारी चीज़ें हैं, क्योंकि पूरे महीने भी बेशक हमने पूजा पाठ किया हो, व्रत आदि किए हो, फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां रह जाती हैं, तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले ये 19 अगस्त 2024 को सावन का आखिरी सोमवार है। और ये जो चीज़ें मैं बता रही हूँ ना, ये चाहे तो आप आखिरी पाँच दिन जो होते हैं, जो कि 15 अगस्त से 19 अगस्त तक है, इसके बीच में भी किसी दिन भी कर सकते हैं, या फिर रेगुलरली पाँच दिन तक भी आप कर सकते हैं। ये जो विशेष होते हैं ना किसी भी महीने के, जैसे कि कार्तिक मास के अं-, अंतिम पाँच दिन पंचभीकू होते हैं, वैसे ही सावन के अंतिम पाँच दिन भी बहुत विशेष होते हैं। अगर आप पूरे महीने नहीं कर पाए ना पूजा पाठ, तो इन अंतिम पाँच दिन तो हमें ज़रूर करना चाहिए। और अगर आप पूरे महीने कर ही नहीं पाए हैं तो आप आखिरी सोमवार को, क्योंकि ये महीने का देखिए सावन के महीने का आखिरी दिन भी है, सावन भी है, अंतिम सोमवार भी है और साथ ही साथ में इस दिन पूर्णिमा भी है, तो बहुत ही ज़्यादा विशेष संयोग इस दिन बन रहे हैं। तो सबसे पहले इस दिन जल्दी उठना है, सभी को बहुत जल्दी उठना है, क्योंकि काफ़ी सारी इस दिन हमें पूजा करनी है, घर पे भी करनी है और शिवालय में जा कर के भी करनी है। तो आप सुबह जल्दी उठें, ब्रह्म मुहूर्त में उठें। उठने के बाद में आप स्नान करें, शुद्ध वस्त्र धारण करें, काले नीले को छोड़ करके वस्त्र पहने, घर के मंदिर की साफ सफाई करें, पूजा करें वहाँ पे, और सूर्य को अर्घ्य जरूर देना है। और चाहे तो इस दिन आप व्रत भी कर सकते हैं। देखिए आखिरी दिन है, सावन के महीने का आखिरी दिन है, आखिरी सोमवार है, पूर्णिमा भी है, आप इस दिन व्रत जरूर करें हो सके तो, नहीं तो एक समय आप शुद्ध सात्विक भोजन कर सकते हैं या फलाहारी व्रत भी रख सकते हैं, जैसा आपका सामर्थ्य हो। और घर के मंदिर की पूजा करें। अगर आपके पास देखिए शिव जी की कोई फ़ोटो है, प्रतिमा है या शिवलिंग है आपके पास में, उनका आप घर पे भी पूजन जरूर करें इस दिन। अगर शिवलिंग नहीं है तो आप मिट्टी से शिवलिंग बना करके, पार्थिव शिवलिंग बना करके उनका जलाभिषेक भी कर सकते हैं, अच्छी प्रकार से उनका अभिषेक आप कर सकते हैं। ये सब कैसे किया जाता है, कैसे पार्थिव शिवलिंग बनाए जाते हैं, कैसे उनका पूजन और विसर्जन किया जाता है, इससे संबंधित बहुत सारे वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे, आप उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। ऐसे हम घर का पूजन कर लेंगे, उसके बाद में हम शिवालय जाएंगे।
तो वहाँ पर हम देखिए कुछ विशेष सामग्री लेकर के हम जाएंगे, तो वो सामग्री मैं आपको बता रही हूँ और कैसे हमें वो चढ़ानी है वो भी साथ ही साथ मैं आपको बता रही हूँ। तो इस सामग्री को आप नोट कर लें, क्योंकि अभी तो दो तीन दिन हैं, तो आप इस सामग्री को पहले ही व्यवस्था करके रख लें, तो क्योंकि आखिरी सोमवार को हमें चीज़ें ज़रूर अर्पित करनी है। इन चीज़ों को अर्पित करने से हमें पूरे महीने की पूजा का पुण्य लाभ प्राप्त होगा। तो देखिए सबसे पहले हमें एक डोलची में लेकर के जाना है, जल और गंगा जल को मिक्स करके लेकर के जाना है। पहले डोलची के अंदर आप गंगा जल डालें, फिर जल डालें। उसके अंदर एक छोटा सा आप लोटा डालें, लोटे का साइज छोटा रखिएगा क्योंकि वो हमें इकतीस लोटे अर्पित करने हैं। देखिए पूरे महीने हम नहीं अर्पित कर पाए हैं तो कोई बात नहीं, आप इकतीस लोटे, तो छोटे साइज़ का मैं इसीलिए बोल रही हूँ, छोटे साइज़ का आप लोटा डोलची में डाल करके लेकर के जाएं और इकतीस लोटे जल अर्पित करें भोलेनाथ पर, शिवलिंग पर आप इकतीस लोटे जल अर्पित करें और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए इन इकतीस लोटे को आप अर्पित करें। और उसके बाद में इकतीस बार आपको चंदन लगाना है बाबा को। इकतीस बार चंदन लगाएंगे, इकतीस बार ही आपको देखिए, चाहे तो आप इकतीस रुमाल भी अर्पित कर सकते हैं बाबा को, या फिर आप इकतीस टुकड़े वस्त्र रूपी कलावा मौली के अर्पित कर सकते हैं, इकतीस जनेऊ अर्पित कर सकते हैं। तो जैसा भी हो इकतीस टुकड़े या फिर इकतीस तार के आप कलावे के इकतीस तार भी आप अर्पित कर सकते हैं। तो वस्त्र रूपी कलावा हमने अर्पित कर दिया इकतीस दिन का। उसके बाद में इकतीस बेलपत्र हमें अर्पित करने हैं। तो इकतीस बेलपत्र आप चाहें तो राम नाम लिख लीजिए उनके ऊपर चंदन से, या ओम नमः शिवाय घर से ही लिख करके आप ले जा सकते हैं, नहीं तो तीनों पत्तियों पे चंदन लगा करके लेकर के जाएं, डांठल तोड़ लें। और जो बेलपत्र हमें चढ़ाना होता है तो उसकी जो जो डंडी होती है वो जलाधारी की तरफ होनी चाहिए और चिकनी साइड से हम बेलपत्र अर्पित करेंगे। एक एक बेलपत्र हम अर्पित करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम न, या फिर ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए बेलपत्र इकतीस हमें अर्पित करने हैं। और उसके बाद में हमें इकतीस अक्षत लेने हैं, इन्हें गिन करके आप घर से ही ले जाएं। इकतीस अक्षत हमें अर्पित करने हैं। एक एक पे हम मंत्र बोलेंगे श्री शिवाय नमस्तुभ्यम और या फिर ओम नमः शिवाय बोलते हुए आप उल्टे हाथ की हथेली में ही अक्षत रख लें और अर्पित करें। अक्षत टूटे मतलब चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए, वो अक्षत होने चाहिए। उसके बाद में हमें इकतीस फूल अर्पित करने हैं। देखिए इकतीस फूल कोई भी आप ले सकते हैं, जो भी चाहे तो मदार के फूल ले सकते हैं। और इकतीस फूल ऐसे ही सभी को हमें मंत्र बोलते हुए अर्पित करना है। इकतीस आप शमी पत्र अर्पित करें, इकतीस धतूरे, तो इकतीस धतूरे मिल पाना तो संभव नहीं है, तो आप पूजा सामग्री शॉप पर धतूरे के बीज मिल जाते हैं, तो आप इकतीस बीज अर्पित करें। वो भी ऐसे ही अर्पित करना है, उल्टे हाथ की हथेली में इकतीस बीज आप ले लें और उन्हें एक एक को बाबा के ऊपर चढ़ाते जाएं और बोलते जाएं श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या फिर ओम नमः शिवाय। और अगर इकतीस धतूरे मिल जाते हैं तो फिर बात ही क्या है।
और देखिए बीज आप कैसे बना सकते हैं, अभी तो समय है, दो तीन दिन है, तो आप बीज खुद भी बना सकते हैं। एक धतूरा ले आइएगा, थोड़ा मतलब मैच्योर पका सा वो होना चाहिए, उसे अगर आप तोड़ेंगे उसके अंदर काफ़ी सारे बीज निकलेंगे। सारे बीज को आप निकाल करके थोड़ा सा धूप में उन्हें सुखा लेंगे तो एक दो दिन में वो बिल्कुल सही हो जाते हैं, एकदम से चढ़ाने लायक हो जाएंगे। तो ऐसे आप धतूरे के बीज भी बना सकते हैं। और इसी के साथ में यहाँ पर देखिए आप चाहें तो इकतीस दाने मूंग के, हरी वाली जो खड़ा मूंग होता है ना, वो भी अर्पित कर सकते हैं। इकतीस सिक्के हमें दक्षिणा के रूप में अर्पित करने हैं। अब सिक्के आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार देखिए एक एक रुपए के, दो दो रुपए के या फिर पाँच पाँच रुपए के या दस दस रुपए के सिक्के भी अर्पित कर सकते हैं। इकतीस जगह इकतीस भांगपत्र हमें अर्पित करना है। तो इस तरीके से सारी चीज़ें जो भी आप अर्पित करना चाहते हैं, अब ये भी नहीं है कि सारी चीज़ें ही आपको अर्पित करनी है, जो भी आपको समय पर मिल पाए वो सारी चीज़ें आप इकतीस की संख्या में भोलेनाथ पर अर्पित करें। तो इस तरीके से। और देखिए इकतीस हमें दीपकों का इस दिन दान भी करना है। तो इकतीस वैसे तो देखिए सुबह के समय आप इस तरीके से पूजन करके आ जाएं, एक दीपक आदि धूप दीप आदि करके, और शाम को अगर दीपदान करते हैं तो उसका और ज़्यादा महत्व होता है। नहीं जा पाएंगे बार बार शिवालय तो सुबह के समय भी आप करके आ सकते हैं। इकतीस दिए आप चाहे तो मिट्टी के ले लें, कोरे दिए हमें लेने हैं अगर मिट्टी के ले रहे हैं, आप चाहे तो आटे से भी बना सकते हैं, बहुत इजीली आटे से बन जाते हैं। और हमें गोल बाती बनानी है, उसमें घी के या तिल के तेल के आप दीपक तैयार करके ले जाएं, उन्हें हमें जलाना है, उनके नीचे आसन जरूर देना है, चाहे तो फूलों का आसन दे दें चाहे चावलों का आसन दे दें। और इस प्रकार से इकतीस दीपकों का दान हमें शिवालय में जरूर करना है अंतिम दिन। और देखिए भोग प्रसाद में आपको क्या अर्पित करना है, खीर का प्रसाद जरूर लगाना है इस दिन। भगवान भोलेनाथ को खीर का प्रसाद आप जरूर अर्पित करें। और खीर नहीं बना सकते हैं तो पंचमेवा का प्रसाद अर्पित करें, या फिर इकतीस दाने आप मिश्री के भी अर्पित कर सकते हैं, इकतीस दाने आप चीनी के भी अर्पित कर सकते हैं। तो जो भी चीज़ें हमें अर्पित करनी है ना वो इकतीस की संख्या में अर्पित करनी है। इस वर्ष के सावन का ये देखिए अंतिम दिन है, पूर्णिमा का दिन है, अंतिम सावन का सोमवार भी है, तो बहुत ही विशेष संयोग बन रहे हैं इस दिन। तो दीपदान हमें जरूर करना है, इकतीस दीपकों का हमें दान करना है। सुबह के समय भी आप प्रज्वलित करके आ सकते हैं, जब आप शिवालय अभिषेक के लिए जाएंगे तब भी करके आ सकते हैं, या फिर शाम को दीपदान करने भी जा सकते हैं। शाम को करेंगे तो ज़्यादा शुभ होगा। शिवालय में जा कर के शाम को प्रदोष काल में आप इन इकतीस दीपकों का दान करें, या फिर आप शाम को भी ये सारी चीज़ें अर्पित कर सकते हैं कि आप एक बार ही शिवालय जा सकते हैं तो आप शाम को प्रदोष काल में ये सारी चीज़ें अर्पित करें और इकतीस दीपकों का दान करके आ जाएं। सुबह घर के मंदिर की पूजा कर लें। और आप इन देखिए जो इकतीस दीपक मैंने बताए हैं इनका दान आप देखिए कोई भी जो शिव जी भगवान के प्रिय वृक्ष है ना, जैसे कि शमी है और बेल वृक्ष है, इनके पास भी इस दीपदान को कर सकते हैं, या फिर खुले आकाश में भी कर सकते हैं, या घर के मंदिर पूजा स्थल में, या जो भी आपने पार्थिव शिवलिंग बना करके उनका पूजन किया है, या घर के जो भी शिवलिंग है, शिव परिवार की कोई फ़ोटो है, उनके आगे भी आप इस दीपदान को कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल अंतिम मौका है।
ये सावन का अंतिम दिन, अंतिम सोमवार, अंतिम मौका है, पूर्णिमा का दिन है, बहुत ही शुभ संयोगों के साथ में है। तो इस दिन हमें इस तरीके से भोलेनाथ का पूजन अवश्य करना चाहिए। अगर आप पूरे महीने कुछ भी नहीं कर पाए हैं तो यकीन मानिए आपको पूरे महीने की पूरे महीने की पूजा पाठ का पूरा पुण्य लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि बिल्कुल अंतिम अवसर है, इसे हमें अपने हाथ से बिल्कुल भी नहीं जाने देना है। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो यदि थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखें। फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय हो भोलेनाथ, जय हो माता पार्वती।